इनके साथ जो है इनकी चेन चीनने की कोशिश में ब्लेट से इन पर वार किया गया जिसमें इनका पूरा का पूरा जब रहा है आपके तो उसको चापकू लगा है इस चो भी कुछ नहीं चा रहा है ना आयो चा रहा है इस भाई को इनसा मिले वो उनको उन बंदों ने सांसियों ने इतना रुपे दे दिया है पूरे थाने की जेम भर दी है जिन लड़कों ने होस्पीटल पहुचाया पुलिस वालों ने उनी लड़कों पे मतलब केस ला द सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कोई सुनने वाला करीब होगी कोई नहीं है परियाद आज के टैम में नमस्कार आप देख रहे हैं जलको दिल्ली और बीते चार दिसंबर को एक बहुत ही जादा भयानक बारदत हुए आप यह देखिए इनका चेहरा जरा एक बर देखिए इनके साथ जो है इनके चेन चीनने की कोशिश में ब्लेट से इन पे बार किया गया जिसमें इनका पू बहुत है जीब सा केस बन रहा है यह इसके बार में भी आपको बताएंगे लेकिन पहले इनके बात कर लेते कि आखिरकार यह वार्दा कब होई और कैसे ऑखिरकार इसके पीछे का मोर्टिफ क्या रहा था क्या आपकर सकते हैं वाज ने निकले और इनको पता से क्या नाव पर्सोपर्सो की रात में चार तारिक को हुआ है साम को हुआ है और रोनक बजार के लडगे हैं ने मेरे पर हमला किया है कि राडी में और एस चो भी कुछ नहीं चारा है आई उचारि रहा है इस भाई को इंसाब मिल हूँ उनसाब था यह रास्ते में इसको घेर के फिर के वह दिए नसे इसके पास पैसे हैं लिकिन मेरा बच्चा नहाद हो के घर से गया और उन्होंने छूटते तीन लोग चार लोग थे एक ने पीछे पकड़ लिखा था और एक आगे से और पीछे से एक दम बिलेट न्यू चलाया कई बिलेट मारें बचा बचा में एक इंच का फरक रह गया है उन्होंने अपने जानदास तो बिल्कुल खतमी कर दिया मेरा बच्चा एक किलो मेटर से दौर से खुद को अपना जान बचा के भागता हुआ है यह दोक्टरों की दुकान हो पे गया डोक्टरों ने मना करा फिर दो लड़के इसको लेके संजे गांधी होस्पीटल में प पहुचाया पुलिस वालों ने उन्हीं लड़कों पर मतलब केस दिया वो लड़के फरार तीननोत दिन जब ज्यादा दबाव पड़ा बकील साब को हमने वहां थाने में बुलाया मजबूर होके कि गलत बच्चों को आप पकड़ रहे हो जो मैन मुझरी में उनको नहीं प पताल में भागा के दोर के ले गया तो उसके उपर रख रहे हैं ये लोग कि उसने मारा जिसने मारा उसको पुलिस बचा रही है और मेरा बच्चे के टांके लग रहा है रो रहा चीख रहा चिला रहा पुलिस वाला कह रहा है सही से बोलना थपड मारूंगा बताओ मेरे ब दिखाना है तो सिफो में तो था cert इसकी किसमत कुछ से यह भच गिया है है फोटो है यह चीह이 जब उन्होंने मारा था तब के फोटो नहीं है है यह तो आप देख सकते हैं किस तरीखे से यह स्वीर है आप देखें ब्लेट जब मारा था तब पूरत पूरा इनकी जब्डे से गाल तक पूरा मास पढ़ चुका है और इस बिंतब विहोशी के हालत में यह फिर भी पुलिस देखे किस तरीकी की बात कर रही है कि साही से बॉल्वन फपड़ मारूंगा यह सुलूक हो रहा है जो बिचारे के सारी लड़कों को फसा जाता है जो ल कि इसके मारे बच्चा भाग ना पाए गाड़ी होके मेरी गाड़ी रख ली और मैं पैदल भाग के आए था मेरे पूरा यह बच्चे को आराम मिलना चाहिए मैं यहां बचक रही हूं मेरे को इंसापी नहीं मिलना अब यह बोले करना चाहिए और हम प्लिस के दर से बगे-बगे पिर रहा है कि प्राम के गलैने के इस्के सब्सक्राइव यह कहरा है और फिर नए पढ़ा दकतरा कि बयाए तो इन Tambinos को ब्लेड लगी यहि sometime तुमने पहले मारा उसके बाद उन लोगों ने बचाव में मारा यह हो रहा है प्रशासन के अंदर जब उसको भी लेट माहा था तो तो कहा था जब हमारे बच्चे को लगा हम अस्पताल में पहुचे थे ना तू क्यों नी पहुचा हमारी रिपोर्ट वहां पहले हो गई है पुलिस वाले यह भी तो कह रहे हैं कि जिन्हों ने इनको बचाया है उन्हों नहीं इनको मारा है फिर पुलिस वाले बोलते बाद में कि पहले इन्हों ने मारा है फिर उन्हों ने मारा है तो पुलिस खुद भी तो बार बार बदल रही है पुलिस मेरा नाम एड़ो के रा जब मैंने उनसे बात की और उनको मैंने बोला कि आप गैर कानूनी कारवाई कर रहे हैं और आपकी हिम्बत कैसे हुई कि विक्टम को आपने इतनी सीरियस इंजरी में आपने ठाने में बुलाया तब जाके इनको छोड़ा क्योंकि ये गरीब लोग हैं और दिल्ली पुलिस ग मेरी में आई पी सी सेक्शन 324 लगेगा क्या इसको इसलिए जस्टिस नहीं मिल पा रहा क्योंकि ये गरीब है तो ये बहुत बड़ा सवाल है और इन्हीं को तरह तरह के प्रतारित किया जा रहा है आई यो को बार बार फोन आ रहा है इसका स्टेटमेंट चेंज किया जाने नहीं था उन्होंने ये लिख दिया कि किसी नुकीली चीज से वार किया जबकि विक्टम ने खुद कहा कि जो सरजरी कर बलेट था उससे मारा गया जिसमें ये 307 का मुकदमा बनता है कहीं न कहीं अक्यूस के साथ आई यो मिलावा है हमारी मांगे सबसे पहले तो आई यो क पर बहुत बड़ा सवाल है क्या दिल्ली पुलिस गरीबों को न्याय नहीं दे सकती पुलिस वाले बात बात पर हमें धम का रहे हैं यह तो देखिए हमारे बच्चे का सारा पूम कर रहे हैं अब देखते हैं कि अगर यह उनका ही नंबर तो स्पीकर पर बात कर वह क्या बो सब्सक्राइब करूंगा के वकिल साब आएंगे तब साइन करूंगा जो सब्सक्राइब आपने कर रात को भी विक्टम को ठाने में बुलाया उसको सीरियस इंजीरी थी तो आपने क्यों बुलाया आपको तो पकड़ना नहीं था आपने महमूली धारों में सेक्शन लगाया 324 का अभी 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 मेरे पास है अभी यार में 304 करती है उनको जिर वेजरा हूं मैं तो रोहनी कोट में यूं आप आजेए आकर बटाईए कि इनको आप क्या इंसाफ दिला रहे हो आयो करेंगे अप सार पहले तो आप जो इंजरे और उसको आप पहले 323 की अफईर देते उसके बाद आँ किसी प्रेशर में आकर कि 307 का इस अफ़ायर का करें है इस तुम साफ ठेशर किस बात को नहीं पता अभी अगे वह उन्ज़ादां आप के नंबर चार आईए मेरे बच्चे के पीचे पड़े हैं कि सैन का हम क्यों करें सैन उसमें क्या लिखा है जब आपने गलत लिखिए उसमें क्या पता तुमने क्या लिख रखा है मैं देखा कि यह पुलिस कुछ नहीं कर रही है तो रात के ग्यारा बचच के चार मिनट पे बच्शी और इस सेचो को किया अब यह सारी में यह देखिए आप इन्होंने जिंजिन को मेल किया है सब यह दिखा रहे हैं कि इन्होंने एक रात में कितने लोगों को मेल कर दे लेकिन फिर भी प्रशासन जो है भूमन होने के कारण मैंने खुद इसका कंडिशन देखी और मैं खुद ठाने में भी गया और पुलिस का ऐसा रवया प्रेम नगर ठाना ऐसा लग रहा था कि यह दिल्ली में कोई ऐसा ठाना नहीं है तो मैं मेडिया के साथियों से भी निवेदन करूँगा कि इस घटना को आप आगे आला अधिकारियों तक पहुचा है और जो हमारे सीपी साहब बोलते हैं कि दिल्ली पुलिस का आम लोगों के पती विश्वास बरे तो ऐसे कैसे बर सकता है जस्टिस तो मिलेगा इनी गरी आने का सेक्षन तो देख लो एक बार को भी जूम करके दिखा वड़े वाई तीन सो तेस और चौंटिस लगा रखा है आयूस आपने जी मैं हूं गेट नमबर चार पे जहां से एड्वोकेट इंट्री है गेट नमर फॉर वहीं आई है आई आई सर प्लीज आप यह देखिए किस तरीके से जो है जिस लड़के ने बचाया था उसको ये बोले तेरी गलती यह है पहले उसको जब बिलेट मारा था तो तू हमारे पास लाता हम को दिखाता पहले इनसे यह पूचित जिसकी जान में पढ़ गई है तो पहले वो हॉस्पिटल जाएगा या इनके पास जाएगा उसके बाद मैंने पुलिस वारा से ये बोला हम आप बैठे हैं तो हमारी अपनी सुनने हो तो हमारा उस टेम पर क्या सुनते मेरा बच्चा अपनी जान बचा रहा था तो तुम्हें मैं आप इसकी आपन्स तूम लाक कर ते या कहला ने कर आज बोलने का तरीका जब मेरा भच्चा नहीं हो स्में था तो मैं क्यों लाथ जब बता आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहां पर पूरा का पूरा मामला आपने देखा होगा कि बिल्कुल प्रेम नगर थाने के जो पुलिस वगरा है जो भी प्रशासान है वो कोई भी काम जो है वो धंग से नहीं कर पारी सब अमीरों की फर्यास सुनते हैं वहां पर प्रेम नगर थाने में हैं मेरे हिसाफ से तो ना जब से वो थाना रखा गया है जब इससे गुंडा गर्दी बढ़ी है उस पुलिस वालों का क्या है जिसके तरब से आटेची आ गया बार दिया नोट तो आप देख सकते हैं कि को प्रूफ कर दिया है और ये थाने का रवया इतना खराब है कि कोई वकील साफ बड़े प्यास से अगर थाने में जाते हैं बात करने तो यह लोग सोचते हैं कि थाने के सारे हिटलर हम ही हैं हम जो कुछ करेंगे हम भी करेंगे क्या कारवाई होनी चाहिए फिर क्या इंसा के कारण और पूरे वकीलों के दबाव के कारण वह सक्ष्चन लगा दिया है जो लगना चाहिए 307 इन्हों ने दिखाया इनकी इस मामले में बहुत बड़ी चूक है आई यो को तो कम से कम बदला जा इनके ओपर एक डिपार्टमेंट इंक्वारी होनी चाहिए प्रेशर में के बाद पुलिस ने चेंज तो कर दी धारा तो दूसरी लगा दी लेकिन क्या इंसाफ मिल पाएगा या नहीं यह बहुत बड़ा जो है एक सवाल है इसके साथ आपकी क्या रहा है बताएं जरूर और देखते रहें जलको दिली मैं सिम्रन प्रोहिणी टेस्टिकोर्ट से झाल